हेलो एवरीवन, वेलकम करता हूं आपका हमारे day six daily one numerical physics के सीरीज़ में। डियर स्टूडेंट्स, आज हम यहाँ पर एक और numerical लेकर आ गए हैं और इस numerical को सॉल्व करने से हम एक और कॉन्सेप्ट थोड़ा सा समझेंगे। बच्चों को कई बार इसमें भी डाउट हो जाता है या फिर उनको इस चीज़ का पता ही नहीं रहता। चलिए गाइस, इस numerical को सॉल्व करके चीज़ों को समझते हैं। तो यहाँ पर हमारा numerical हमसे क्या कहता है, a bike speeds up from 30 metre per seconds to 100 metre per second. एक बाइक है जिसने अपनी स्पीड बढ़ा ली है 30 मीटर पर सेकंड से 100 मीटर पर सेकंड, ठीक है। यानी एक बाइक थी वो पहले जो है 30 मीटर पर सेकंड की स्पीड से दौड़ रही थी, फिर उसने अपनी स्पीड बढ़ाकर कितना कर लिया, 100 मीटर पर सेकंड कर लिया। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। कितने टाइम में करा है काम, ये काम किया है उसने 5 सेकंड्स में। यहाँ पर टी इज इक्वल टू बच्चों कितना है, 5। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कह रहा है calculate the, calculate the average acceleration of the bike. Bike का एवरेज acceleration क्या होगा, यहाँ पर हमें कैलकुलेट करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि इसकी स्टार्टिंग वेलोसिटी कितनी थी बच्चों, 30 थी। 30 से कहाँ तक पहुंची, 100 तक पहुंची। तो 30 हो गया इनिशियल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी कितना हो गया, 100 मीटर पर सेकंड। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर acceleration का फॉर्मूला क्या होता है, acceleration इज इक्वल टू क्या होता है, ए इज इक्वल टू क्या होता है, final velocity minus initial velocity. देखो फाइनल वेलोसिटी को वी से रिप्रेजेंट करते हैं, इनिशियल वेलोसिटी को यू से रिप्रेजेंट करते हैं, इन केस अगर आपको नहीं पता तो। उसके बाद यहाँ पर इसको डिवाइड कर दिया जाता है टाइम से। तो यहाँ पर अगर हम इसका एवरेज acceleration निकालते हैं, देखिए यहाँ पर एक चीज़ है एवरेज acceleration. अब बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये एवरेज क्या चीज़ है, acceleration निकालने को बोलूँगा तो वो ये फॉर्मूला लगा देंगे, लेकिन एवरेज acceleration कैसे निकलेगा। एवरेज acceleration निकालने के लिए भी सेम फॉर्मूला यूज़ होता है। दो चीज़ें होती हैं, एक होता है एवरेज acceleration, ये जो होता है ये बड़े टाइम पीरियड के लिए होता है, यानी कि जब किसी बॉडी की जो स्पीड है वो चेंज हो जाती है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुंचने में। मान लो देखो यहाँ पर स्टार्टिंग में 30 मीटर पर सेकंड थी, फिर ये 100 मीटर पर सेकंड हो गई, कितने टाइम में, 5 सेकंड में। तो ये टाइम गैप बहुत बड़ा है। जब टाइम गैप ज़्यादा बड़ा होता है, है ना, तो वहाँ पर जो acceleration होता है तो उसे एवरेज acceleration ही कहा जाता है। जितने भी आपके numerical हैं, जितने भी आपको acceleration निकालने को बोला जाएगा, वो सभी के सभी एक तरह से एवरेज acceleration है आपकी class 9th के लिए। इलेवेंथ क्लास में एक और टर्म आता है इंस्टेंट acceleration, वो चीज़ अलग होती है, उसके बारे में बात नहीं करते। लेकिन आपको ये बात याद रखनी, कभी भी आपको एग्जामिनेशन में पूछता है एवरेज acceleration तो यही फॉर्मूला लगेगा, यही एवरेज acceleration होता है, यही नॉर्मल acceleration होता है, ठीक है। तो अब इसे सॉल्व करके देखिए, ए इज इक्वल टू यहाँ पर कितना जाएगा, वी यहाँ पर कितना है बच्चों, फाइनल वेलोसिटी 100 है, माइनस इनिशियल वेलोसिटी कितना है, 30 है, टाइम कितना लगा है इसमें, 5 सेकंड लगा है। अब इसे कैलकुलेट कर लेंगे कितना आएगा, सेवेंटी बाई फाइव, ये कितना आ गया, ये 14 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ गया। यहाँ पर 14 मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसका आंसर आ गया। सो आई होप आपको एक चीज़ पता चली होगी कि एवरेज acceleration क्या होता है। कई बार बच्चों को ऐसा लगता है कि ये कहाँ से आ गई ये चीज़, क्या इसमें करेंगे, क्योंकि आपने तो पढ़ा है एवरेज क्या होता है, दो चीज़ों का सम करके उसको डिवाइड बाय 2 कर देते हैं, वो भी एवरेज ही होता है। या फिर, अ, Total number of outcomes divided by total number of हमारे पास जो डेटा होता है उससे हम उसे करते हैं। तो इस तरीके से मतलब आप समझ रहे हैं मेरी बात मैं क्या कहना चाहता हूँ। एवरेज acceleration का मतलब ये होता है कि एक लंबे टाइम पीरियड के लिए थोड़ा सा बड़ा टाइम पीरियड होता है, उसमें जो acceleration निकलता है उसे बोलते हैं एवरेज acceleration. क्लास इलेवंथ में आप क्या पढ़ेंगे, इंस्टेंटेनियस acceleration, उसकी बात आप क्लास नाइन्थ इलेवंथ में ही करना। बाकी ये आपको चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि चाहे आपको एवरेज acceleration बोले या फिर acceleration बोले, आपको फॉर्मूला यही वाला लगाना है। और ये फॉर्मूला है क्या, ये formula first equation of motion है, v is equal to U plus A T वाला ही फॉर्मूला है। V यहाँ पर अगर हम इसे निकालना चाहें, अगर a को यहाँ से निकालना चाहें क्या आ जाएगा, यहाँ पर मान लीजिए a इंटू टी में लिखता हूँ और ये क्या आ जाएगा, v माइनस यू आ जाएगा। यहाँ पर देखिए अब इसे और फर्दर सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर a इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, v minus U divide by T। तो इस तरीके से वही तो चीज़ है ये, है ना, समझ आ रही मेरी बात मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो मतलब फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से ही acceleration का हमने फॉर्मूला निकाला जाता है, मतलब फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन ही लगेगा एवरेज acceleration निकालने के लिए। ये बात भी क्लियर हो गई। सो गाइस आई होप आपको ये चीज़ क्लियर हो गई। और मैं देख रहा हूँ बच्चे बहुत अच्छा आंसर देते हैं कमेंट सेक्शन में, बहुत अच्छी बात है। जिन बच्चों ने वीडियो लास्ट तक देखा है उनके लिए मैं एक छोटा सा यहाँ पर होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ, आपको ये सॉल्व करना है और कमेंट में इसका आंसर लिखना है, मैं आप सभी को एक हार्ट जरूर दे दूंगा। सो गाइस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में मैं सोच रहा हूँ कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का वीडियो कंप्लीट कराया जाए, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो गाइस अपना ख्याल रखना, टेक केयर, बाय।